नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे Tata Starbus 32 seater variant के बारे में। इस गाड़ी की बॉडी बिल्डिंग Tata Motors के L P seven one zero slash forty five chassis पर की गई है और आज हम इस गाड़ी के बारे में सब कुछ जानेंगे। चलिए फिर वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे इस गाड़ी के हेडलैम्प्स की। तो इस गाड़ी में आपको ड्यूअल हेलोजन सेटअप मिलता है इंडिकेटर के साथ और काफ़ी शानदार स्टाइलिंग की है Tata Motors ने इस गाड़ी में। इस गाड़ी को Tata Motors ने काफ़ी स्टाइलिश लुक दिया है बी एस सिक्स वेरिएंट में। और यहाँ पर देख सकते हैं कि जो फ्रंट बम्पर है काफ़ी स्टाइलिश दिया गया है। यहाँ पर हनीकॉम्ब पैटर्न में ग्रिल मिलता है और यहाँ पर Tata Motors का लोगो है जो काफ़ी शानदार लग रहा है। यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है और इसके ऊपर MARCOPOLO का लोगो लगा हुआ है। दोनों कंपनियों के संगठन से बनती है Tata Motors की ये शानदार बस और इसमें MARCOPOLO की बॉडी है और टाटा की चेसिस है। इसी के साथ साथ गाड़ी के फ्रंट साइड में आपको लैमिनेटेड विंडस्क्रीन मिलता है और गाड़ी को आपातकालीन परिस्थिति में टो करने के लिए आपको एक टोइंग हुक भी कंपनी प्रोवाइड करती है जो यहाँ पर दिया गया है। इसी के साथ साथ ग्लास पर आपको एक सेफ्टी मिरर भी मिल जाता है और अपर साइड में गाड़ी में दो हाइट मार्कर लैंप्स भी दिए गए हैं जो रात में गाड़ी की हाइट को दर्शाते हैं। इसी के अलावा यहाँ पर फास्टैग और यहाँ पर दो क्रॉस सीजर वाइपर्स भी गाड़ी में मिल जाते हैं। इस बस में Tata Motors ने 100 हॉर्स पावर का इंजन दिया है जो टॉर्क प्रोड्यूस करता है 390 न्यूटन मीटर्स का। इस गाड़ी की जो लंबाई है वो 8.6 मीटर्स है और विड्थ जो है वो 2.3 मीटर्स है। इस बस की ओवरऑल हाइट 2.9 मीटर्स है और यहाँ पर देख सकते हैं STARBUS का स्टिकर है और STARBUS की नीचे आपको एक शानदार ग्राफिक्स मिलती है जो ब्लू और ब्लैक कलर में आती है। व्हाइट कलर पर काफी सूट होती है। टायर साइज की बात कर ले तो इस गाड़ी में आपको two twenty five slash seventy five R seventeen point five section के टायर मिलते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पर दो स्टेप्स और एक इंडिकेटर दिया गया है। स्टेप्स की मदद से ड्राइवर कैबिन में आसानी से चढ़ सकता है। ड्राइवर सीट के पीछे के सीट्स में इमरजेंसी विंडो दी गई है जिसकी मदद से आपातकालीन परिस्थिति में पैसेंजर्स बाहर आ सकते हैं। पैसेंजर्स की सेफ्टी के लिए गाड़ी की विंडोज पर रेलिंग भी दी गई है और यहाँ पर बैक साइड में देख सकते हैं इस गाड़ी का ये शानदार इमरजेंसी एग्जिट जो आपातकालीन परिस्थिति में पैसेंजर्स को बाहर निकलने के लिए मददगार साबित होता है। और Tata Motors ने इस गाड़ी का रियर लुक भी चेंज कर दिया है जो काफ़ी खूबसूरत लगता है। यहाँ पर देख सकते हैं रियर लुक से काफ़ी बढ़िया लगती गाड़ी। और सबसे पहले बात करेंगे इस गाड़ी के टेल लैंप्स की, तो देख सकते हैं इसमें आपको हेलोजन बेस्ड टेल लैंप मिलते हैं। सबसे अपर साइड में आपको ब्रेक लैंप, यहाँ पर नीचे दिया गया है इंडिकेटर लैंप और इसके नीचे है रिवर्स पार्किंग लैंप। और इस साइड में देख सकते हैं नीचे रिवर्स पार्किंग सेंसर भी दिए गए हैं और देख सकते हैं यहाँ पर एक, यहाँ पर दो, यहाँ पर तीसरा, यहाँ पर फोर और यहाँ पर ऐसे पांच रिवर्स सेंसर आपको मिल जाते हैं। और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर रिफ्लेक्टर्स भी दिए गए हैं सर्कुलर शेप में और यहाँ पर लाइसेंस प्लेट लैम्प भी आपको मिल जाती है लाइसेंस प्लेट के लिए।
यहाँ पर Tata motors का लोगो है और इसी के राइट साइड में MARCOPOLO का लोगो यहाँ पर लगा हुआ है। MARCOPOLO ब्राज़ील की एक बॉडी बिल्डिंग कंपनी है। यहाँ पर एक ब्रेक लैम्प भी दिया गया है और अपर साइड में इमरजेंसी एग्जिट, यहाँ पर अपर साइड में हाइट मार्कर लैम्प जो रात में गाड़ी की हाइट को दर्शाते हैं। गाड़ी के लेफ्ट हैंड साइड की बात कर लेते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड लुक आप देख सकते हैं, काफ़ी शानदार लगता है। व्हाइट कलर में गाड़ी काफ़ी बढ़िया लगती है। इसी के साथ साथ यहाँ पर देख सकते हैं आपको इस गाड़ी में साइड मार्कर लैम्प भी मिल जाते हैं। यहाँ पर एक, यहाँ पर आगे दो, तीन, ऐसे तीन साइड मार्कर लैम्प आपको मिलते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर गाड़ी का स्पेयर व्हील लोकेशन है। यहाँ पर आप स्पेयर व्हील को एक्सेस कर सकते हैं और इस साइड में देख सकते हैं गाड़ी का रियर एक्सल, जिसे हम ड्राइव एक्सल भी कहते हैं। इस गाड़ी में आपको फ्रंट और रियर साइड में लीफ स्विंग सस्पेंशन मिलता है और देख सकते हैं चेसिस की बिल्डिंग भी काफ़ी अच्छी हुई गाड़ी की। और यहाँ पर देख सकते हैं गाड़ी का ये डिफरेंशियल एक्सल और चेसिस बिल्ट है गाड़ी, काफ़ी शानदार बॉडी बिल्डिंग की है Tata motors ने। चलिए अब गाड़ी के ड्राइविंग साइड को देखते हैं। सबसे पहले देख सकते हैं गाड़ी का ये शानदार ड्राइविंग डोर, जहाँ पर स्लाइडिंग विंडो और यहाँ पर एक ग्रैब हैंडल दिया गया है। इसी के साथ साथ यहाँ पर एक हैंडल को दिया गया है जिसकी मदद से आप अंदर चढ़ सकते हैं। और गाड़ी का जो डैशबोर्ड लुक है काफ़ी शानदार है। इस साइड में हेडलैम्प्स के कंट्रोल से पार्किंग लाइट और बैटरी का टॉप स्विच भी दिया गया है। यहाँ पर गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, यहाँ पर आरपीएम मीटर है, यहाँ पर ऑयल टेम्परेचर गेज है। इसी के साथ साथ यहाँ पर गाड़ी का स्पीडोमीटर दिया गया है और यहाँ पर गाड़ी का फ्यूल गेज है और यहाँ पर मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं कि Tata motors का शानदार फोर स्पोक स्टीयरिंग व्हील, यहाँ पर वाइपर्स के कंट्रोल्स और यहाँ पर लाइट के कंट्रोल। यहाँ पर देख सकते हैं लाइट मोड, हेवी मोड, यहाँ पर 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, यहाँ पर एबीएस का स्विच, यहाँ पर एग्जॉस्ट ब्रेक का स्विच है, यहाँ पर इमरजेंसी एग्जिट डोर का इंडिकेटर है और यहाँ पर फ्रंट डोर ओपन का एक इंडिकेटर दिया गया है। यहाँ पर ब्लोअर के कंट्रोल है, यहाँ पर सर्विस लाइट का कंट्रोल है, यहाँ पर लाइट्स और डोम लाइट की कंट्रोल, यहाँ पर रीजनरेशन के कंट्रोल से आप देख सकते हैं। यहाँ पर इसमें फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन दिया गया है। यहाँ पर एक म्यूजिक सिस्टम के लिए स्पेस दी गई है और फ्रंट डैशबोर्ड आप देख सकते हैं। यहाँ पर एक स्टोरेज स्पेस दिया गया है। अपर साइड में एक जीपीएस कंट्रोलर दिया गया है और यहाँ पर एक सनवाइजर, यहाँ पर फैन, यहाँ पर व्हीकल आइडेंटिफिकेशन नंबर, यहाँ पर आपकी गाड़ी के डिटेल्स आपको दिख जाएंगे। बॉडी बिल्डिंग और चेसिस की डिटेल्स है। यहाँ पर दो इमरजेंसी हैमर दिए गए हैं। यहाँ पर एक फर्स्ट एड बॉक्स है और गाड़ी का अपर साइड काफ़ी शानदार बनाया गया है। यहाँ पर लाइट्स और स्पीकर्स दिए गए हैं और यहाँ पर एक इमरजेंसी लाइट भी आपको मिल जाता है। ये गाड़ी का फ्रंट विंडस्क्रीन और यहाँ पर एक मिरर दिया गया है। और जो गाड़ी का मतलब फ्रंट ओवरऑल लुक है काफ़ी ज़बरदस्त लगा मुझे, क्योंकि कैबिन कंफर्टेबल लगा इसका। यहाँ पर गाड़ी का डोर है और कैबिन सेक्शन इस प्रकार दिखता है। काफ़ी बेहतरीन कैबिन सेक्शन है इस बस का। और यहाँ पर ये ड्राइवर साइड की कॉकपिट, इस साइड में देख सकते हैं, दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस और ये इकतीस प्लस ये one is equal to thirty two seats इसकी कैपेसिटी है और प्लस ड्राइवर का एक सीटिंग कैपेसिटी यहाँ पर दिया गया है। अपर साइड में देख सकते हैं एक हेड ट्रैक यहाँ पर मौजूद है जिसमें आप अपने लगेज वगैरह को रख सकते हैं और यहाँ पर एलईडी बेस्ड आपको डोम लाइट मिलता है। यहाँ पर देख सकते हैं फ्लोरिंग भी इसमें एंटी स्किड विनाइल फ्लोरिंग आपको मिल जाती है। और यहाँ पर देखें तो इसमें सीट्स की जो क्वालिटी है वो भी काफी शानदार है। Tata motors की तरफ से बी एस सिक्स में काफी सारे अपग्रेड किए गए हैं। यहाँ पर ये लास्ट रो देख सकते हैं और हर एक सीट को और सीट बेल्ट भी दिए गए हर एक सीट को। और यहाँ पर गाड़ी का इमरजेंसी एग्जिट है और गाड़ी की जो लेंथ है वो भी आप देख सकते हैं काफी अच्छी खासी है। और यहाँ पर एक देख सकते हैं यहाँ पर इमरजेंसी हेल्प बटन है, यहाँ पर एक हैमर है, यहाँ पर स्पीकर्स के लिए स्पेसिंग दी गई है। इस गाड़ी का उपयोग स्टाफ ट्रांसपोर्ट के लिए जरूर हो सकता है। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर एक स्टॉप बटन भी दिया गया है। और जो बिल्ड क्वालिटी है भाई जबरदस्त है, Tata motors की बात ही अलग है। यहाँ पर फायर एक्सटिंग्विशर है और यहाँ पर एक एडजस्टेबल सीट मिल जाता है जो कंफर्ट के मामले में काफ़ी अच्छा है। और Tata motors की एक बात मुझे काफ़ी अच्छी लगती है कि ये कस्टमर्स के हिसाब से गाड़ी बनाते हैं। इस बस में कंपनी ने बहुत सारे सीटिंग ऑप्शंस दिए गए हैं जिसकी हम एक सेपरेट वीडियो बनाने वाले हैं जो हमारे चैनल पर आपको जल्दी देखने को मिलेगी। और इसी के साथ साथ इस गाड़ी की कीमत की बात कर ले यानी प्राइस की बात कर ले तो इस गाड़ी की कीमत शुरू होती है 24.5 लाख यानी साढ़े चौबीस लाख रुपए से इस गाड़ी की कीमत शुरू होती है। और इंग्लिश में कहे तो 24.5 लाख रुपए से इस गाड़ी की कीमत शुरू होती है। और ऑन रोड प्राइस जो होती है दोस्तों इस गाड़ी की ऑलमोस्ट 26 से 27 लाख रुपीस तक जाती है, जिसमें आरटीओ, इंश्योरेंस, फास्टैग वगैरह चार्जेस ऐड होते हैं। यहाँ पर सीजर्स डोर आपको मिल जाता है और यहाँ पर इमरजेंसी जैक भी आपको दिया गया है कंपनी की तरफ से। चलिए अब इस गाड़ी का इंजन साउंड सुनते हैं जो आपके कानों को मंत्रमुग्ध कर देगा। और और इस गाड़ी के बारे में कुछ बातें और भी है जो आपको जानना जरूरी है। इस गाड़ी में 120 लीटर यानी 120 लीटर की फ्यूल टैंक दी गई है। इस गाड़ी के माइलेज की बात करें तो इस गाड़ी का माइलेज है 5.5 किलोमीटर प्रति लीटर, यानी एक लीटर में गाड़ी साढ़े पांच किलोमीटर चल सकती है। और इसके अलावा अगर आपको इस गाड़ी की सिर्फ चेसिस खरीदनी होगी तो उसकी कीमत है 16 लाख रुपए, यानी इस गाड़ी की चेसिस की कीमत 16 लाख रुपए के आसपास है। और अगर आपको फुल्ली बिल्ड बस खरीदनी होगी तो उसके लिए आपको पे करने पड़ेंगे साढ़े चौबीस लाख रुपए से आगे।
और ये जो कीमत थी वो एक शोरूम कीमत है। ऑन रोड कीमत में आरटीओ, इंश्योरेंस, फास्टैग जैसे चार्जेस इंक्लूड होते हैं, जिसकी वजह से गाड़ी की कीमत और भी बढ़ जाती है। इस गाड़ी की ऑन रोड प्राइसिंग की बात करें तो ऑन रोड प्राइस ऑलमोस्ट 26 लाख रुपए से लेकर 27 लाख रुपए तक हो सकती है। पर यह आप पर डिपेंड करता है कि आप कौन से राज्य में रहते हैं, वहां पर रोड टैक्स कितना है और इस गाड़ी की कीमत वहां पर कितनी है। तो अगर आपको हमारे इस वीडियो में इंफॉर्मेशन मिल चुकी होगी तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अगर आप चैनल पर नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप हमें सपोर्ट जरूर कर सकते हैं। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।